नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं घर बैठे apne phone से pension list कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे देख सकते हैं आपके खाते में पेंशन आई या फिर नहीं आई है, चाहे वह आपकी widhwa pension हो, vridhavastha pension हो, Viklang Pension हो या kushtawasta pension हो, सभी की जानकारी आपको यहाँ पर डिटेल वाइज बताई जाएगी। बस दोस्तों, आपको हमारे बताए गए तरीकों को समझना होगा। अगर आप एक बार समझ गए तो फिर आप कभी भी अपनी पेंशन चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपके खाते में आ गई है या फिर नहीं आई है। पेंशन राशि चेक करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउज़र को apne phone में ओपन कर लेना है। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमने भी apne phone में गूगल क्रोम ब्राउज़र पहले से ही ओपन कर रखा है। यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है pension list. Pension list दोस्तों इतना आपको सर्च करना है। जैसे ही आप इतना सर्च कर देंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप ये देख सकते हैं फर्स्ट में ही आपको यहाँ पर ये लिखा मिल जाएगा। ये देख सकते हैं हम दोस्तों यहाँ पर H T T P S N S A P N I C dot in. दोस्तों ये state dashboard new national social assistance programme यानी कि ये सरकारी पेंशन है, यानी कि केंद्र सरकार द्वारा चली गई पेंशन है। अब दोस्तों आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह समय समय से आपको मिलता रहे और आप हमारी दी हुई जानकारी को लाभ उठाते रहिए। अगर दोस्तों आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। अब दोस्तों हम यहाँ पर वीडियो को आगे बढ़ा लेते हैं। जैसे कि दोस्तों आप फर्स्ट में यहाँ पर शुरुआत में ही देख रहे हैं, ये यहाँ आपको जो भी आपका स्टेट है, जो भी आपका राज्य है, सबसे पहले वह आपको सेलेक्ट कर लेना है, चुन लेना है। यहाँ पर दोस्तों भारत में जितने भी राज्य हैं सभी की लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी। इसमें से जो भी आपका राज्य है वह सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ, इसलिए मैंने उत्तर प्रदेश पर क्लिक कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पॉइंट में दोस्तों यहाँ पर आपको दिख जाएगा ऑल स्कीम। ऑल स्कीम में दोस्तों देखते हैं कि कौन कौन सी स्कीम है। दोस्तों सबसे पहले इसमें दिखा रखी है I G N O A P S, यानी कि दोस्तों Indira Gandhi national old age pension scheme. उसके बाद दोस्तों इसमें दूसरे पॉइंट पर है I G N D P S, यानी कि Indira Gandhi national disability pension scheme, यानी कि जो विकलांग व्यक्ति हैं उनकी इसमें पेंशन बताई गई है।
अब दोस्तों इसमें I G N W P S देख रहे हैं दोस्तों आप, इसका मतलब है Indira Gandhi national widow pension, यानी कि जो विधवा पेंशन है इस योजना के अंतर्गत लाभ ले रही हैं, तो उसमें इसकी जानकारी के बारे में बताया गया है। दोस्तों लिस्ट काफ़ी लंबी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एन एफ बी एस यानी कि नेशनल फैमिली बेनिफिट स्कीम। अब दोस्तों यहाँ पर हम एग्जाम्पल के तौर पर किसी भी एक पेंशन के बारे में बताएंगे। इसी तरह से ही जो भी आपकी पेंशन है, विधवा पेंशन है, अगर आप विधवा पेंशन का लाभ ले रहे हैं तो विधवा पेंशन देख सकते हैं। अगर आप विकलांग या फिर kushtawasta pension का लाभ ले रहे हैं तो वह भी आप चेक कर सकते हैं, चाहे फिर आपका vridhavastha pension हो, सभी की जानकारी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। दोस्तों हम यहाँ पर आप देख सकते हैं विधवा वाली पेंशन पर हमने क्लिक कर दिया है। जैसे हम क्लिक कर रहे हैं दोस्तों एज इट इज़ ऐसे ही आपको हमारे स्टेप फॉलो करने हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ये आपको कैप्चा कोड दिख रहा होगा, ये नीचे वाले दोस्तों F four A G eight, आपको ये यहाँ पर फिल कर देना है। चलिए दोस्तों हम इतना प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों हमने यहाँ पर ये कैप्चा कोड डाल दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एज इट इज़ सेम हमने एज इट इज़ डाल दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा सबमिट, सबमिट दिख रहा है दोस्तों आपको। यहाँ पर आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक कर देने के बाद हमारे सामने कुछ क्या वो बता रहा है दोस्तों, ये हमारे सामने कुछ अगला पेज इस तरह का ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं टोटल बेनिफिशरीज, टोटल बैंक दिख रहे हैं दोस्तों आपको यहाँ पर, और total P O A C, total M O C. दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरीफाइड आधार नंबर, अगर बैंक ने लिंक हो रहा है तो आपका वेरीफाइड हो गया है, वे उसकी भी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। दोस्तों आपको इस तरह से स्क्रॉल आना है जैसे हम स्क्रॉल कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश राज्य में जितने भी डिस्ट्रिक्ट है, जितने भी जनपद है, जितने भी ज़िले हैं, उसमें से आपको अपना ज़िला छान ले छांट लेना है, क्लिक कर लेना है उस पर दोस्तों, चुन लेना है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर कोई सा भी आपको दिखाने के लिए एग्जाम्पल के तौर पर कोई सा भी एक क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है ना दोस्तों। यहाँ पर कोई सा भी मैं एक ले लेता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर कुशीनगर पे क्लिक कर दिया है, तो फिर अगला पेज आपके सामने कुछ इस तरह का ओपन हो जाता है। आप दोस्तों यहाँ पर पढ़ सकते हैं, जो भी आप सर्च करेंगे उसकी लिस्ट यहाँ पर आपको दिख जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपका जो भी सब डिस्ट्रिक्ट है, जो भी आपकी तहसील है, उनका नाम आपको यहाँ पर आ जाएगा। और दोस्तों जो भी आप पेंशन का लाभ ले रहे हैं उनका नाम आपको यहाँ पर दिख जाएगा। टोटल बेनिफिशरी कितनी है वे भी आपको दिख जाएगी। टोटल बैंक अकाउंट वे भी आपको दिख जाएगा। Total post office account number अगर है आपका है वे दे रखा है तो आपको वो दिख जाएगा। अगर आप रूरल में रह रहे हैं रूरल की लिस्ट आपको दिख जाएगी। अगर, अगर आप अर्बन में रहते हैं तो ये भी आपको दिख जाएगी। अब दोस्तों आपको कहाँ पर क्लिक करना है वह हम आपको बताते हैं। दोस्तों आपको सिर्फ इसी लाइन में क्लिक करना है यहाँ पर, यानी कि सब डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक करना है। फिर आपका जो ब्लॉक है, पंचायत है आपको उस पर क्लिक करना है। दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर पहले नंबर पर ही हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। हमने दोस्तों क्लिक कर दिया है। क्लिक कर देने के बाद आपके सामने अगला पेज कुछ इस तरह का ओपन हो जाता है। आपको फिर से इस तरह ही स्क्रॉल आ जाना है। आ जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको नाम दिख जाएगा, सीरियल नंबर यहाँ पर इस तरह की दी जाएंगी, ग्राम पंचायत और वार्ड, उनका नंबर यानी कि नाम आपको यहाँ पर दिख जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसमें से जो भी आपका ग्राम पंचायत है, वार्ड है, आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ तीसरे नंबर पर। मैंने दोस्तों इतना क्लिक कर दिया है। क्लिक कर देने के बाद आप दोस्तों देख रहे हैं जो भी हम सर्च कर रहे हैं, क्लिक कर रहे हैं, उनकी लिस्ट आपको यहाँ पर दिख जाएगी। आपको पता चल जाएगा कि हम सही सर्च कर रहे हैं या गलत सर्च कर रहे हैं, अभी आपको यहाँ पर जानकारी मिल जाएगी। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं किस नाम से आप पेंशन ले रहे हैं, कौन लाभार्थी है उसका नाम आपको दिया जाएगा। फिर दोस्तों उनके फादर का नाम यहाँ पर दिया जाएगा और क्या एज है उनकी ये भी आपको दिया जाएगा। और साथ ही दोस्तों पेंशन का नाम भी आपको यहाँ दिया जाएगा, F I F S C code और बैंक का नाम, यहाँ पर आपको सभी जानकारी आपको दी जाएगी। अब दोस्तों जो मेन चीज़ें हैं उसके बारे में आपको बता देते हैं। अगर आप भी इस टाइम करंटली में आप इस योजना का लाभ ले रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको P F M S registered यहाँ आपको दी जाएगा। दोस्तों जो व्यक्ति नहीं ले रहा है तो उनके दोस्तों सिर्फ नो नो लिखा उनको मिल जाएगा। आप इस तरह से ही अपनी पेंशन चेक कर सकते हैं अगर आप इंदिरा गांधी पेंशन योजना का लाभ ले रहे हैं, चाहे वह आपकी old age pension हो, डिसेबिलिटी पेंशन हो या फिर widhwa pension हो या फिर विकलांग अवस्था पेंशन हो, किसी भी आप पेंशन का लाभ ले रहे हैं तो आप यहाँ पर इस प्रकार से चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों आप अपनी पेंशन की संपूर्ण जानकारी पता करने के लिए यहाँ पर आप दोस्तों आपको दिख रहा है ना सैंक्शन ऑर्डर नंबर, आपको जो भी आपका पेंशन का सैंक्शन ऑर्डर नंबर है आपको उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पर हम किसी एक पर क्लिक कर देते हैं आपको दिखाने के लिए। यहाँ पर दोस्तों मैंने क्लिक कर दिया है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से दिख जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बेसिक डिटेल्स की जानकारी आपको यहाँ पर दिख जाएगी। उसके बाद बेसिक डिटेल्स में आपको मिल जाएगा, यानी कि जो भी इस योजना का लाभ ले रही हैं उनका नाम आपको यहाँ पर दिख जाएगा। फिर आपको पता चल जाएगा कि आपका स्टेटस एक्टिव है या फिर नहीं है। फिर उनके फादर का नाम आपको दिख जाएगा, जो पिताजी हैं उनका नाम दिख जाएगा। फिर सैंक्शन ऑर्डर संख्या नंबर यहाँ पर आपको दी जाएगी, जो भी आपका एड्रेस है एड्रेस आपको दिख जाएगा और पेंशन का नाम भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। फिर दोस्तों आपकी जो एज है, एज के बारे में आपको बताया जाएगा। फिर जो अगर फीमेल है तो फीमेल यहाँ पर आपको दी जाएगा। अगर आप वृद्धावस्था ले रहे हैं, vridhavastha pension का लाभ ले रहे हैं तो फिर उसमें दोस्तों कि मेल भी आती है, फीमेल भी आ जा आ जाते हैं दोनों ही। अगर आप किसी का मेल हैं तो आपको यहाँ पर मेल दिख जाएगा, अगर आप फीमेल है तो आपको फीमेल यहाँ पर दिख दिख जाएगा। अब दोस्तों रही pension list की बात, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये व्यक्ति ये पहले इस पेंशन का लाभ ले रहे थे लेकिन अभी लाभ लाभ नहीं ले रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों आप इसी प्रकार से अगर आप लाभ ले रहे हैं तो आप चेक कर सकते हैं। अगर जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।